नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका अभिहारी निउज में, मैं हूँ आपके साथ अभै विशाल सर्दियों में संक्रमन का खत्रा बढ़ जाता है सर्दिय जुकाम के साथ ही इस मौसम में गले में खराश की परेशानी भी होने लगती है कोरोना काल में ये समस्या लोगों को और भी ज़्यादा परेशानी में डाल देती है ऐसा इसलिए है क्योंकि विश्व स्वास संगठन के मुताबिक गले में खराश भी COVID-19 के आम लक्षनों में से एक है कई बार ये परेशानी लोगों को चीजचिराहट का कारण भी बन सकती है खराश के वज़े से गले में कुछ-कुछाहट और दर्द जैसी दिक्कते भी आती है ऐसे में अगर आप भी गले में खराश की समस्या से जूज रहे हैं सबसे पहले हम बात करेंगे लहसुन के बारे में स्वास्त विसे सग्यों का मानना है कि गले में खराश की परिसानी को दूर करने में लहसुन काफी लाब दायक सिद्ध होता है इसमें एंटी बायोटीक, एंटी माइक्रोबियल, एंटी इंफ्लेमेट्री जैसे कई गून पाया जाते हैं जो सेहत के लिए फायदमंध है माना जाता है कि लहसुन में सलफर उच मात्रा में मौझूद होता है जो बैक्टिरिया को खत्म करता है अब हम बात करेंगे शहद के बारे में और जैने के कैसे सहद गले में खरास की समस्या को दूर करता है सहद एक ऐसी आयरुवेदिक औसदी है जो भारत के लगभग सभी घरों में पाई जाती है आयरुवेदिक के जानकारों की माने तो सहद को इम्मिनुटी बुस्टर भी कहा गया है क्योंकि इसमें इम्मिनुटी बुस्ट करने के लिए गून पाये जाते हैं साथ ही इसके सेवन से संक्रमन का खत्रा भी कम होता है इसमें naturally antibiotic मौझूद होते हैं जो गले को रहत पहुचाते हैं और गले की खरास को दूर करते हैं इतना ही नहीं खासी की समस्या को भी दूर करने में शहद को एहम माना गया है अब बात करते हैं काली मिर्च के बारे में दोस्तो स्वास्त विसे सग्यों का मानना है कि काली मिर्च के सेवन से गले में खरास की समस्या दूर होती है ऐसा माना गया है कि काली मिर्च खाने से गला साफ होता है और गले का दर्द भी गायब हो जाता है आप इसे साबुत भी चबा सकते हैं या फिर मिसी के साथ भी इसका सेवन कर सकते हैं इन सब के अलावा काली मिट्ष और तुलसी पत्ता का कारा भी बहुत ही फायदेवन माना गया है या ना सिर्फ गले में खरास की समस्था को दूर करता है बलकि सरीर के रोग प्रतिरुधक छमता को भी बढ़ाने का काम करता है अब बात करते हैं अदरक के बारे में अधरक anti-inflammatory गुनों से भरपूर होता है इसके सेवन से सरीर में pro-inflammatory proteins कम बनते हैं डॉक्टर्स का मानना है कि गले में खरास होने की स्तिती में और खुजली होने की स्तिती में अधरक कारगर सावित होता है गले के खरास की समस्चा को कम करने में अधरक काफी मदददार सावित होता है तो हम उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो में हमारे दवारा या दी गई जानकारी आपको काम आएगी अगर इस सम्बंद में आपके मन में भी कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना सवाल भेज सकते हैं आप अपना सुझाओं भी हमें कमेंट कर सकते हैं तो आज के लिए बस इतना ही बिहार के हर छोटी बरी खबरों से रूबरू रहने के लिए देखते रिए बिहारी नूच धन्यवाद